तो दोस्तों आज हम बनाएंगे एक Signal Booster बहुत ही छोटा सा, जो आपका 3G और 4G connection, जो इंटरनेट का कनेक्शन है वो बहुत ही आसानी से मिलेगा। Hello friends, welcome to my channel. तो दोस्तों देख सकते हैं आज मैं लाया हूँ mobile signal booster, जो आप घर पे ही बना सकते हो। बहुत ही आसान सा ये डायग्राम है, देख सकते हो। आप चाहे तो इसका जो फोटो है वो ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो है 555 का ट्रिपल फाइव का जो आईसी है उसको यूज़ किया है। आप चाहे तो ये जो पुराना मोबाइल है देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये वाला पुराना मोबाइल में यहाँ पे देख सकते हैं एक क्रिस्टल जो है चिप लगा हुआ है। इसका जो काम है वो है नेट, network जो है आपका रिसीव करना। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये है क्रिस्टल ऑक्सीलेटर जो आपका मोबाइल में होता है, जो काम करता है बूस्ट, जो आपका जो network है उसे बूस्ट करने में आपका ये काम पे लगता है। आप चाहे तो इस तरह का बूस्टर जो है यूज़ कर सकते हैं, इससे आपका अच्छा जो है रिजल्ट होगा। आपका मोबाइल का जो 4G या 3G network है वो आराम से बढ़ जाएगा। ये जो क्रिस्टल ऑक्सीलेटर है ये 4 गीगाहर्ट्ज़ का है, तो इसका भी पावर बहुत अच्छा है। तो इससे ही आज हम एक circuit बनाएंगे। देख सकते हैं ये वाला circuit है। तो उसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए एक बार दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये रहा क्रिस्टल ऑक्सीलेटर। आपको जो है 5 से 6 गीगाहर्ट्ज़ का जो क्रिस्टल ऑक्सीलेटर है उसे लेना होगा। उसके बाद आपको लेना होगा एक कॉपर का वायर, देख सकते हैं ये वाला एक कॉपर का वायर है। आपको लेना होगा एक ट्रिपल फाइव आई सी। उसके बाद एक छोटा सा जो देख सकते हैं कॉयल है, ये वाला लेना होगा। एक पेपर टाइप कैपेसिटर जो है इसका जो रीडिंग है वो है 104, उसको लेना होगा। उसके बाद आपको लेना होगा एक डायोड, एक एलईडी, और यहाँ पे देख सकते हैं 360 ओम का एक रजिस्टर है और यहाँ पे 1K का एक रजिस्टर है। ये दोनों रजिस्टर आपको लेना होगा एम टी पी सी बी, ठीक है। इस पर ही आपको ये circuit जो है बनाना होगा Signal Booster के लिए, ताकि आपका जो मोबाइल है उसका सिग्नल जो है अच्छे से लग जाए और आपका 4G या 3G network जो है वो अच्छे से यूज़ हो पाए। तो चलिए दोस्तों circuit के हिसाब से जो है हम ये circuit कंप्लीट करते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों ये रहा circuit, बहुत ही सिंपल सा circuit है, ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता। तो दोस्तों पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला फाइव फाइव जो आईसी है इसे यहाँ पे बिठाएंगे। तो अच्छे से आपको बिठा के यहाँ पे लगाना है ताकि अच्छे से यहाँ से जो आपका जो पिन है वो बाहर निकल जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं ऑक्सीलेटर जो है ये वाला क्रिस्टल ऑक्सीलेटर, इसे आपको यहाँ पे लगाना है। आप चाहे तो कहीं भी आपका जो डायग्राम है उसके हिसाब से बना सकते हैं। और उसके बाद आपको जो ये एंटेना है, ये एंटेना एकदम जो है साइड में लगाना है ये वाला। तो आप एक एक करके लगा भी के भी सोल्डर कर सकते हैं और आप चाहे तो एक बार में सभी जो है पॉइंट लगाकर भी सोल्डर कर सकते हैं। उसके बाद हम लगाएंगे एक डायोड। तो डायोड जो है वो फिल्टरेशन का काम करेगा, तो इसके लिए डायोड को हम यहाँ पे जो ऊपर का ये वाला पॉइंट है यहाँ पे लगाएंगे ताकि ये यहाँ पे अच्छे से लगा रहे। तो ये रहा हमारा डायोड। डायोड के बाद हम लगाएंगे एक एलईडी, क्योंकि ये हमारा इंडिकेटर का काम करेगा।
देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैंने ये वाला एलईडी जो है वो लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये वाला छोटा वाला देख सकते हैं एक कॉयल है, इसे भी यहाँ पे लगा लेते हैं। दोस्तों आप चाहे तो अपने हिसाब से ये वाला पीसीबी जो है जो है डिज़ाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम लेंगे एक वन के का रजिस्टर। तो वन के का जो रजिस्टर है उसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लगाएंगे। अब बचा रहा यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला पेपर टाइप कैपेसिटर जो आपको यहाँ पे लगाना है, क्योंकि आपका जो ये वाला पिन है इसे शॉर्ट करना है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे ये वाला, देख सकते हैं छोटा सा कैपेसिटर यहाँ पे हम लगा देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये वाला देख सकते हैं एक 360 ओहम का एक रजिस्टर है, इसे हम लगाएंगे यहाँ पर। ये दोनों जो पिन है देख सकते हैं, आखिर में ये पाँच या छः नंबर पिन ये जो है इसके साथ ही आपको ये शॉर्ट करना है। यहाँ पे एक कॉयल है, ये कॉयल मैंने जो है आपको नहीं बताया था, तो ये कॉयल आपको लगाना है, नहीं तो ये मशीन जो है, ये जो सर्किट है ये पूरी तरह से वर्क नहीं करेगा। तो आपको ये कॉयल लगाना है यहाँ पे, उसके बाद ही आपको दिखाएंगे कि इसे कैसे सोल्डर करना है, और सोल्डर करना बहुत ही ईजी है। तो ये वाला कॉयल आपको यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से लगा देना है। और कॉयल लगाने के बाद देख सकते हैं अपोजिट साइड में जितना भी पॉइंट है उसे आपका जो डायग्राम है उसके हिसाब से ही सोल्डरिंग करना है। तो चलिए सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों अब हम सोल्डरिंग करेंगे। तो पहले आपको सिंपल से क्या करना है दोस्तों, सोल्डरिंग जो है आपका जो ये पिन देख सकते हैं, ये पिन से आखिरी पिन तक करना है, मतलब आपका आठ नंबर पिन से जो है पाँच नंबर पिन तक का जो है सोल्डरिंग कर लेना है। तो यहाँ पे आपको जो सारा जितना भी पिन है उसे अच्छे से सोल्डर करना है, उसके बाद ही आपको जो है जितना पॉइंट है वो जोड़ना है। तो चलिए पहले यहाँ पे जितना भी पॉइंट है उसे अच्छे से जोड़ लेते हैं। तो जितना भी हमारा पिन था मैंने उसे सोल्डर कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन आपका जो डायग्राम है उस उसके हिसाब से ही करना है। तो आपको एक नंबर पिन और पाँच नंबर पिन जो है दोनों को शॉर्ट करना है। तो मैं यहाँ पे इसी तरह से ये दोनों पिन जो है एक एक करके शॉर्ट कर दूंगा।
दोस्तों हमारा ये जो circuit है लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव जो वायर है वो लगाएंगे, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव वायर जो है आपको देख के ही लगाना है। तो सिंपल सा आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपका जो डायोड की जो पोजीशन है, डायोड की इस पोजीशन में देखिए यहाँ पे एक ब्लैंक रखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको जो है पॉजिटिव वायर जो है इसे डालना है। तो यहाँ पे मैंने पॉजिटिव डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, नेगेटिव जो वायर है, नेगेटिव वायर को हम यहाँ पे डालेंगे। तो दोस्तों अगर ये आपका जो circuit ठीक से कंप्लीट होगा तो ये जो जब वर्क करेगा तो इसमें एलईडी एलईडी जो ये है ये ब्लिंक करेगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो एंटेना हमने लगाया है, तो ये जो एंटेना है ये फ्रीक्वेंसी को कैच करने के लिए है। तो बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही सीधा सा device है आपका। जब भी आपका जो ये सिग्नल है पकड़ने लगेगा तो यहाँ पे ये एलईडी है जो, जो है ऑटोमेटिक ब्लिंक करना चाहिए, तो ही हमारा ये जो Signal booster है अच्छे से काम करेगा। तो आप इसे ऑन करके यहाँ पे रखना होगा और इसके बाद आप चाहे तो इस साइड में फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, जो आपका सिग्नल इसमें पकड़ेगा। ये वाला device जितना भी आपका सिग्नल पकड़ेगा, 3G हो 4G हो, वो आपका फ़ोन में जो है टावर का कैपेसिटी जो है वो बढ़ा देगा, क्योंकि इसमें जो क्रिस्टल लगा हुआ है ये बहुत ही हाई कैपेसिटी का क्रिस्टल है। आप चाहे तो घर पे ही जो है आपका इंटरनेट जो है या आपका जो मोबाइल का network है वो फुल हो जाएगा, आसानी से फुल हो जाएगा, क्योंकि ये मेरे घर पे लगा हुआ है। जो नॉर्मल से अगर कॉल करना चाहोगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों पॉइंट करके यहाँ पे इसका जो टावर है वो है। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल सा जो है देख सकते हैं ये mobile network जो booster है, इसमें हम जो है ये 12 वोल्ट का जो कनेक्टर है इसे कनेक्ट करेंगे। तो कनेक्ट करने के बाद आपको 5 या 6 सेकेंड जो है उतने तक आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो network है इसे बूस्ट करने में 5 से 6 सेकंड का वक्त जो है वो लगता है। तो ये जो वायर आपको जोड़ना है तभी जोड़ने के बाद यहाँ पे ये एलईडी जो है ये ऑटोमेटिक ही ब्लिंक करने लगेगा, मतलब आपका जो ये circuit है ये ठीक से काम कर रहा है, इसका मतलब यही है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसका जो एलईडी जो है ये काम करने लगा है। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ देर वेट करने के बाद हमारा जो network है वो थोड़ा सा बूस्ट होने लगा है। तो देखिए यहाँ पे पहले जो है वो टावर का जो परिमाण था वो कम था, तो देखिए देखिए यहाँ पे जो एक जो टावर जो है नॉर्मल वो फुल हो गया है और दूसरा जो है उसमें थोड़ा जो है पावर कम है। अगर, अगर आपका इसका एंटेना जो है जि-, जितना बड़ा लगाओगे तो आपका जो ये टावर है मतलब इसका जो काम है बहुत ही अच्छे से होगा। तो देखिए दोस्तों इसमें एक network जो है हमारा बिल्कुल फुल हो चुका है। तो दोस्तों अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। धन्यवाद।